Welcome to FOBS education. FOBS education में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि हम क्वेश्चन आंसर सीरीज ला रहे हैं SSC GD के लिए, और आपको बता दूं फॉर्म इसके लाइव हो चुके हैं, तो आप इसके फॉर्म को जरूर फिल करिए। और काफ़ी इंपॉर्टेंट वैकेंसीज है आपके पास, 25,000 प्लस वैकेंसीज है जो आपके examination में काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी आपके सिलेक्शन के लिए, क्योंकि ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके लिए रहती है। मैं आपको बता दूं SSC GD FOBS लेके आया है, इसके लिए पूरी की पूरी सीरीज है जिसमें हम पूरे आंसर क्वेश्चन कर रहे हैं प्रीवियस ईयर के लिए, जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है। ये हमारे क्या है, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन रहेंगे, करंट अफेयर्स प्लस स्टैटिक साथ में, और पूरी की पूरी सिनेरियो आपको की जाएगी। अगर आप ऑनलाइन और ऑफलाइन बैचेस चाहते हैं तो कॉल कर सकते हैं double eight four eight one seven eight two six seven, इस नंबर पे कॉल करिए। आपको ऑनलाइन मेंटरशिप प्रोग्राम एसबीआई के लिए भी, बैंकिंग examination के लिए और एसएससी examination और एसएससी की एक अपकमिंग वैकेंसी आपके लिए आईबी भी सिनेरियो में है। तो आज ये हमारी question number question answer series की फोर्थ क्लास है जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, और इसी के लिए अब हम क्लासेस आगे बढ़ा रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपने तीन क्लासेस देखी होगी। तो हम आपको हर बार कहते हैं वो तीन क्लासेस में साठ क्वेश्चन नहीं टू फोर्टी प्लस क्वेश्चन हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन में फोर ऑप्शन होते हैं, तो हम चार के चारे ऑप्शन को बराबर डिस्कस करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज के पहले प्रश्न की ओर। उम्मीद है आप कमेंट सेक्शन में अपने आंसर को पूरी तरह से दीजिएगा, उसके बिहाफ पे हम चीजें क्या करेंगे, स्टार्ट करते हैं। आज का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, <clears throat> भारत को खालिस्तान के तहत लॉन्च किया गया। India was launched under the, actual में ये है नहीं, ये पर्टिकुलर होता है स्किल इंडिया। यहाँ पे जो होगा पूरा का पूरा स्किल इंडिया होगा, या क्वेश्चन यहाँ अधूरा आ चुका है तो आप भयभीत इसमें नहीं होंगे कि सर क्या हुआ क्या हुआ। स्टार्टअप इंडिया वाज लॉन्च हो गया, सॉरी स्किल नहीं, स्किल से क्वेश्चन हमने देख लिया था। यहाँ पे जो क्वेश्चन था वो था हमारा स्टार्टअप इंडिया, बिल्कुल याद रखिएगा, इसे जाना जाता है किस नाम से, स्टार्टअप भारत को खालिस्तान के तहत लॉन्च किया गया। कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, श्रम एवं रोजगार, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। Startup India was launched under the, किसके तहत आया है? First one ministry of skill development and entrepreneurship, ministry of social justice and empowerment, ministry of labour and employment, ministry of commerce and industry. किसके अंतर्गत स्किल डेवलपमेंट की शुरुआत की गई? आपको पता है startup India started in the year of 2016। अगर आपसे पूछा जाए स्टार्टअप इंडिया कब लॉन्च हुआ, it is launched in the 2016। इसकी शुरुआत किस लिए हुई थी? इसकी जो शुरुआत है, इसका जो स्टार्टअप है 2016 से ये प्रारंभ किया गया। किसके द्वारा चालू किया गया इसको? वाणिज्य और स्टार्टअप का मतलब क्या होता है? मेक इन इंडिया, मतलब आप उद्योग अपने चालू करिए, जैसे आपकी कंपनियां हैं इसमें बायजूस।
Byju's is a unicorn startup, Flipkart it also the startup. ये पूरी कंपनियाँ हैं जो अभी पूरी तरह से काम को शुरू किया है and it is come under the Ministry of Commerce and Industry, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा है। कौन से मंत्रालय में आते हैं? वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। हमने कहा है हर शिफ्ट में आपका इंपॉर्टेंट प्लान से क्वेश्चन बन रहा है, महत्वपूर्ण योजना से क्वेश्चन क्या है बन ही रहे हैं। तो हमें यह ध्यान रखना है कि जब प्लान से क्वेश्चन आ रहा तो हमें प्लान पूरी तरह से क्या होने चाहिए, मालूम होना चाहिए, क्या कैसे सिनेरियो है, कौन-कौन सी चीजें हैं। तो जो स्टार्टअप इंडिया है, स्टार्टअप भारत है, वो किसके तहत चालू किया गया? वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय and it's startup under the Ministry of Commerce and Industry. It is comes under the Ministry of Commerce and Industry के तहत लाया गया या इसको जोड़ा गया है वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। क्लियर रहेगा क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 2 काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन को। राज्यपाल के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? राज्यपाल वह मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है, उसके पास किसी व्यक्ति के मृत्युदंड को क्षमा करने, राहत देने और माफ करने की शक्ति है। थर्ड, वह कुछ परिस्थितियों में अध्यादेश जारी कर सकता है। फोर्थ है, राज्य की कार्यकारी शक्ति राज्यपाल में निहित होती है। क्वेश्चन है, which is not the correct statement about the governor? He appointed the chief minister and other minister. Second one, he has the power to grant pardons, reprieve and forgive the death penalty of a person. He may issue the ordinance under the certain circumstance. The state executive power is vested with the governor. कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? आपको पता होगा कि गवर्नर जो है it comes under the it came under the article of 154। जैसे आपका स्टेट, ये पर्टिकुलर कहां से बना? स्टेट यूनियन, ये पर्टिकुलर कहां से है? राज्य से बना। और आर्टिकल नंबर 154 किसके बारे में है? According to the governor. Article number 154 किसके बारे में कहता है आपका? 154, ये पूरी की पूरी सिनेरियो बताता है। अब इसमें क्या है, वह मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति बिल्कुल नहीं करता, वह सलाह के आधार पर करवा, उसके पास किसी व्यक्ति को मृत्युदंड और राहत देने का अधिकार बिल्कुल, he has the power to grant pardon, reprieve and forgive of death penalty of a person. <clears throat> बिल्कुल याद रखिएगा, उसके पास किसी व्यक्ति के मृत्युदंड को क्षमा करने, और क्षमादान किसमें है? आर्टिकल नंबर, ये प्रेसिडेंट के पास पावर होती है। क्षमादान की पावर यूनियन में प्रेसिडेंट के पास आर्टिकल नंबर किसमें होती है बेटा?
22 और गवर्नर के पास किसमें होती है? आर्टिकल नंबर 153 में। आर्टिकल नंबर 153 गवर्नर कहता है कि हम किसी भी व्यक्ति को क्या है कर सकते हैं। मैक्सिमम लोग the state executive power is vested, राज्य की कार्यकारी शक्तियाँ, बिल्कुल राज्य की कार्यकारी शक्तियाँ नहीं है, उसमें स्पेसिफिकेशन है कि वह किसी को मृत्युदंड से बचा सकता है। और आपको भी पता है राज्यपाल जो है वह पद होता है जैसे इस केंद्र में आपका कौन काम करता है, प्रेसिडेंट काम करता है, वैसे ही स्टेट में पर्टिकुलर गवर्नर काम करता है। पूरी तरह से उनको ये शक्तियाँ होती हैं कि अगर किसी व्यक्ति को मृत्युदंड मिला है, अगर जेन्यून है, पाया जा रहा कि गलत तरीके से है या कोई अच्छा व्यक्ति है, उसको ऐसी सजा है किसी सिचुएशन में, तो उसको हम माफ़ कर सकते हैं। The second is the right answer. Clear रहेगा दोनों ऑप्शन आपके लिए। वेरी गुड। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री, इसका उपयोग टाट, चटाई, रशिया, सूत, कालीन और अन्य कलाकृतियों बनाने में किया जाता है। यह किस फसल की बात हो रही है? जूट, केला, नारियल, हथेली। It is used in making gunny bags, mat, rope, yarn, carpet and other other artifacts. Which crop is being spoken about here? कौन सी फसल है? जूट, केला, जूट, बनाना, कोकोनट, पॉम। कौन सी फसल है जिसका प्रयोग हम इसमें करते हैं? पर्टिकुलर आपको पता होगा कि ऐसी कौन सी कलाकृतियाँ हैं जिसकी रस्सियाँ भी बनाई जाती हों, पूरी चीज हो, दैट इज गोल्डन फाइबर। इसे जाना जाता है किस नाम से? गोल्डन रेवोल्यूशन या स्वर्ण क्रांति के नाम से जानते हैं। That is associated with jute. किससे संबंधित है? जूट। और आपको याद होगा कि ये पूरा का पूरा संबंध रखता है गोल्डन रेवोल्यूशन, या इसे जानते हैं किस नाम से? स्वर्णिम क्रांति के नाम से जाना गया। अब आपसे पूछेगा कि जो स्वर्णिम क्रांति है वो पर्टिकुलर कैसे एसोसिएटेड है? जूट से। और आपको पता होगा इसमें एक नाम और आता है कॉटन का, कपास का। कपास का प्रोडक्शन कौन सी सॉइल में होता है? रेगुर सॉइल, या इसे जाना जाता है ब्लैक सॉइल के नाम से, या काली मिट्टी में सबसे ज्यादा जो प्रोड्यूस होता है वो पर्टिकुलर कौन सा है? कॉटन या कपास के नाम से जाना जाता है। बिल्कुल याद रखिएगा। तो it is used for making bags, mats, rope, yarn, carpets and other artifacts, that is a jute. Clear है? जूट सबसे ज्यादा प्रोड्यूस कहाँ होता है? याद रखिएगा वेस्ट बंगाल में, और पूरे के पूरे वर्ल्ड में कहाँ होता है? भारत में। बनाना सिटी किसे कहा जाता है या केला सबसे ज्यादा? जलगांव। केरला कोकोनट कहाँ है? कासरगोड, या इसे जाना जाता है पाम, मतलब हथेली नहीं होता, पाम मतलब होता है, ये गलत लिख दिया यहाँ, पाम का मतलब है ताड़ का वृक्ष। किसका वृक्ष होता है? ताड़, एक प्रकार का वृक्ष है उसमें। तो अगर आपसे पूछा जाए क्वेश्चन तो बिल्कुल याद रखेंगे, ये आपके लिए काफी गोल्डन अपॉर्चुनिटी बनेगी। और जितने भी रिवोल्यूशन है उन रिवोल्यूशन को भी आपको क्लियर रखना है। ये क्वेश्चन क्लियर है? एक बार कमेंट करके बता दीजिए क्लियर है या नहीं। Very good. <clears throat> Very good. अगला आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। उस देश की पहचान करें जिसे हवाओं का देश कहा जाता है। Identify the country called the country of winds. Denmark, check गणराज्य, Germany, Poland. Denmark, check Republic, Germany and Poland. Which one is the right answer? That is known as the, the country of wind या पवन का देश कहा जाता है। अगर आपसे कभी पूछा जाए पवन का देश तो याद रखिएगा दैट इज डेनमार्क। किसे कहा जाता है? डेनमार्क को। पवन कंट्री किसे कहा जाता है बेटा? याद रखिएगा डेनमार्क को जाना जाता है पवन कंट्री के नाम से या पर्टिकुलर विंड के नाम से। दूसरा कॉफी कंट्री अगर कभी आपसे पूछा जाए, याद रखिएगा अगर आपसे पूछा जाए क्या कॉफी कंट्री या कॉफी का देश अगर पूछा जाए तो याद रखिएगा दैट इज ब्राजील। इसे किस नाम से जाना जाता है? कॉफी कंट्री अगर कभी पूछा जाए तो याद रखिएगा ब्राजील। पवनों का देश पूछा गया है तो आप याद रखिएगा the land of, the land of windmill या मसालों का देश, the land of spices, the land of windmill Netherland है, the land of spices, land of spices या इसे जाना जाता है मसालों का देश। तो अगर आपसे कभी पूछा जाए कि मसाले कहाँ हैं तो आप याद रखिएगा मसाले के देश मैक्सिमम कहाँ, इंडिया या पर्टिकुलर कहाँ पाए जाते हैं, भारत में पाए जाते हैं, बिल्कुल याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछा जाए क्वेश्चन में हवाओं का देश या उस देश की पहचान करें जहां पर पर्टिकुलर हवा ज्यादा है, दैट इज डेनमार्क। कहां पे है? डेनमार्क, बिल्कुल याद रखिएगा। विंड मिल पूछा जाए पवनों के माध्यम से तो वो नीदरलैंड में है, बिल्कुल याद रखिएगा इसको। आगे बढ़ते हैं अब हम इसमें पर्टिकुलर, बिल्कुल याद रखिएगा तीन के तीनों क्वेश्चन में। द कॉफी कंट्री ब्राजील में सबसे ज्यादा कॉफी होता है, लेकिन टॉप क्वालिटी की जो कॉफी है, टॉप क्वालिटी जो होती है that is establish in the Karnataka. सबसे टॉप क्वालिटी की कॉफी कहाँ है? कर्नाटक में, ये भी याद रखिएगा। क्लियर। अगले क्वेश्चन में बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से किसे राजीव गांधी पुरस्कार, इंदिरा प्रियदर्शनी सम्मान और रोटरी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त है? N Rajamma, Mahbub Subhani, Zia Mohiuddin Dagar, Shobhana Narayan. Who among the following has received the Rajiv Gandhi Puraskar, Indira Priyadarshini Samman and Rotary International Award? That is N. Rajan, Mahbub Subhani, Zia Moinuddin Dagar और शोभना नारायण। ये आपको याद रखना है, that is associated with dancer.
शोभना नारायण कौन है? इसका राइट आंसर होगा इंदिरा गांधी प्रदर्शनी और रोटरी अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार शोभना नारायण को मिला। शोभना नारायण कौन है? एक नृत्यांगना है या एक प्रकार की कौन है? ये डांसर हैं जिनको ये अवार्ड दिया गया। क्लियर है? याद रहेगा? वेरी गुड। अगर यूपी का पूछा जाए तो यूपी में कौन कौन से हैं? एन राजा, महबूब सिमा और जिया, ये सब पर्टिकुलर यूपी के डांसर हैं। ये पर्टिकुलर, ये तीनों एक ही से संबंधित फेमस डांसर और ये नृत्यांगना से। यूपी का पर्टिकुलर क्लासिकल डांस कौन सा है याद रखिएगा, दैट इज कथक। और कथक में सबसे बड़ा नाम आता है किसका? बिरजू महाराज। किसका नाम आता है? Birju Maharaj. And Birju Maharaj associated with which gharana houses? Lucknow house या लखनऊ घराने से संबंध रखते हैं। किससे संबंध रखते हैं? लखनऊ घराने से। बिल्कुल याद रखिएगा, it is associated with Lucknow gharana या लखनऊ घराने से क्या करते हैं ये पूरा का पूरा संबंध रखते हैं। क्लियर रहेगा? यहां तक कोई दिक्कत आपको? <clears throat> वेरी गुड। शंभू, लच्छा, सीताराम और दयानंद जोशी, ये सब इसी से संबंधित थे आपके। एन रजमा के बारे में कहा जाए, महबूबा जीव के बारे में कहा जाए तो ये भी आपको क्या करना है, याद रखना है। अगला था आपका एन रजमा। एन रजमा के बारे में कहा जाए किससे संबंधित हैं, क्या क्या चीजें हैं, तो ये भी आपको पूरी तरह से क्या करना है, याद रखना है। कौन सा बना आपके लिए? एन राजम। एन राजम, एन राजम ये वायलन विद हैं। कौन है ये? वायलन विद। ये वायलन से, एन राजम किससे संबंधित है आपकी? वायलन से हैं। ये डांसर थी। और महबूब शुब्बानी, अगर आपसे पूछा जाए पर्टिकुलर किसके बारे में, महबूब शुब्बानी, तो इनका भी नाम याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, जिसे जाना जाता है। महाबलीपुरम से भी क्वेश्चन आते हैं। महबूब शुब्बानी, ये भी कौन है? भारतीय संगीत कलाकार है महबूब सुब्बानी। और ये कौन है? भारतीय नादस्वरम, एक जो आपका पर्टिकुलर बनता है, ये किससे संबंधित है? नादस्वरम से। ये किससे संबंधित है? नादस्वरम से। कई बार पूछेगा आपसे, तो महबूब शुब्बानी किससे संबंधित है? नादस्वरम एक यंत्र है। ये क्या बजाते हैं? वायलिन। शोभना नारायण कौन है? डांसर है। और जिया मोइद्दीन डागर, जिया मोइद्दीन डागर, बिल्कुल इनका भी नाम याद रखिएगा, जिया मोइद्दीन डागर, जिया मोइद्दीन डागर ये भारतीय संगीतकार हैं। और ये पर्टिकुलर क्या है आपके, इनके लिए ध्रुपद टाइटन संगीत परंपरा है। ध्रुपद गायन के लिए काफी ज्यादा फेमस है। किसके लिए फेमस है? ध्रुपद गायन के लिए। ध्रुपद एक प्रकार की गायन शैली है, उसके लिए इंपॉर्टेंट थे ये। क्लियर है?
इसमें ऑड वन इवन आउट भी दे देता है, कहाँ से संबंधित थी, तो ये भी याद रखिएगा। कथक नृत्य में योगदान है इनका। बोचन जिया मोइनुद्दीन डागर कौन है? ये पर्टिकुलर आपके जिया मोइनुद्दीन डागर किससे संबंधित है? ध्रुपद गायन से, ध्रुपद गायन से। और ये पर्टिकुलर शोभना नारायण एक नृत्यांगना है, कौन से नृत्य से संबंधित है? It is associated with Kathak dance. किससे संबंधित है ये? कथक। और कथक कहाँ का? उत्तर प्रदेश। देन किसकी थी? बिरजू महाराज। तो चारों ऑप्शन क्लियर रखिएगा। एन राजमा वायलिन बजाते हैं, महबूब सुब्बानी नादस्वरन से संबंधित है, जॉनी मोहम्मद डागर ध्रुपद गायन से हैं। द राइट आंसर है जिसको राजीव गांधी पुरस्कार, इंदिरा गांधी पुरस्कार, रोटरी अंतर्राष्ट्रीय शोभना नारायण दैट इज फीमेल है, famous dancer from the Kathak. Next question की बात करेंगे। कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने लखनऊ समझौते पर किस वर्ष हस्ताक्षर किए? वेरी गुड, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ये हिस्ट्री का काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, बिल्कुल याद रखिएगा। कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने कब पर्टिकुलर लखनऊ समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? बिल्कुल याद रखिएगा। लखनऊ एसी मजूमदार ने उसकी अध्यक्षता की थी, एसी मजूमदार ने अध्यक्षता की। इसका राइट आंसर होगा आपके लिए पर्टिकुलर 1916, 1916 में। ये कहाँ हुआ था? लखनऊ में। और लखनऊ में जब हुआ तो एसी एमसी मजूमदार इसके अध्यक्ष थे। कौन थे? मजूमदार साहब। लेकिन आपसे पूछेगा 1917, 1916 में क्या हुआ, तो आपको याद रखना 1917 में अध्यक्ष कौन थी? आपको पता है फर्स्ट वुमेन जो बनी एनी बेसेंट। कौन बनी थी? एनी बेसेंट के नाम से जाना गया था, प्रथम महिला थी। 1920 में विजयालय सी के राव, 1924 में महात्मा गांधी बेलगांव सम्मेलन एम के गांधी के लिए, और 1925 में प्रथम Indian, first Indian, first Indian कौन बनी? सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू, बिल्कुल याद रखिएगा, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे। तो आपसे पूछा जाएगा in which year did Congress Muslim League sign Lucknow pact. Lucknow समझौता कब साइन हुआ था बेटा? 1916 में। कब शामिल हुआ था? 1916 में, बिल्कुल याद रखिएगा। क्लियर है। 1940 में क्या हुआ? शिमला समझौता हुआ था। 1914 की बात की जाए तो इसमें शिमला समझौता हुआ और फर्स्ट वर्ल्ड वार की शुरुआत हुई। इसी दिन क्या हुआ? शिमला समझौता और first world war, first world war की भी शुरुआत हुई। 1916 में क्या हुआ? लखनऊ समझौता। फिर 1910 और 1912, पर्टिकुलर याद रखेंगे 1910 और 1912 के लिए। तो 1910 को वाराणसी में मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में प्रथम अखिल भारतीय हिंदी सम्मेलन का आयोजन हुआ 1910 में। 1910 में पर्टिकुलर 10 जनवरी को प्रथम हिंदी सम्मेलन हुआ। बिल्कुल याद रखेंगे, प्रथम हिंदी सम्मेलन। अध्यक्ष कौन थे इसके? मदन मोहन मालवीय। बिल्कुल याद रखिएगा, मदन मोहन मालवीय। चारों ऑप्शन हमारे क्लियर रहेंगे। लखनऊ पैक्ट 1916 प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन 10 जनवरी को हुआ था। 1914 में शिमला और प्रथम विश्व युद्ध शुरू हुआ था। 1912 पर्टिकुलर 10 में और बहुत सारी चीजें हुई, लेकिन अब हम चर्चा करेंगे किसके बाद? 1912। बहुत ज्यादा नहीं याद रखना है, जो कहानी है वही। 1912 में 4 मार्च को क्या हुआ? सैनिकों ने और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने झंडे को अंगीकृत किया था। 1912 में ही झंडे को अंगीकृत 1921 में किया गया। वैसे पर्टिकुलर याद रखेंगे, ये पूरा कहानी है इसकी। दिल्ली दरबार के जस्ट बाद की कहानी है। 1912 में, 1912 में अल्बानिया में ध्वज फैलाया गया। तो ये आपको याद रखना है, पर्टिकुलर काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ क्या है बन जाते हैं आपके लिए। क्लियर ना? क्लियर। तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने लखनऊ समझौते पर किस वर्ष हस्ताक्षर किए? 1916, 1916 में। 1910 में 10 जनवरी 1910 को प्रथम हिंदी सम्मेलन कहाँ हुआ था? वाराणसी। ये भी याद रखिएगा, अगर प्लेस पूछा जाए the place name is the Varanasi. कौन सा स्थान था? बनारस था। और दोनों के बीच में समझौता कब हुआ? 1960, 1916 में। याद रहेगा इस क्वेश्चन का जवाब। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, काफी इंपॉर्टेंट, एक बार पढ़िएगा इस क्वेश्चन को फिर हमें जवाब दीजिएगा। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन है, which, which of the following is not related with the primary sector of economy? निम्न में से कौन सी अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? आपको ये याद रखना है। अब कैसे याद रखेंगे कि आपको भी पता है कि पर्टिकुलर थ्री प्रकार के सेक्टर होते हैं, तीन सेक्टर है। पहला होता है कौन सा? प्राइमरी सेक्टर, दूसरा होता है सेकेंडरी सेक्टर और तीसरा होता है टर्सरी सेक्टर। मतलब प्राथमिक, इसे जाना जाता है द्वितीयक क्षेत्र, और ये जाना जाता है किस नाम से? तृतीयक क्षेत्र के नाम से। प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र, तीन क्षेत्रों के नाम से जाना गया। अब जितने भी रॉ मटेरियल है that is dependent on nature, जो प्रकृति पर निर्भर करता है वो सब प्राकृतिक में आते हैं। जैसे मछली पकड़ना प्रकृति पर निर्भर है, डेयरी प्रकृति पर निर्भर है, वानिकी प्रकृति पर निर्भर है। प्रकृति पर निर्भर क्या नहीं है? प्रकृति पर आपका जो भी निर्भर नहीं है, सर्विस में बैंकिंग, टर्मिनोलॉजी ये सब आ जाता है। मतलब एक, एक लाइन में आपको बता दूं कि जो भी रॉ मटेरियल है या कि which is dependent on nature, जो प्रकृति पर निर्भर होता हो, जो प्रकृति पर निर्भर है वो सब किसमें आता है? वो आपका आता है प्राइमरी सेक्टर में, या पर्टिकुलर इसे क्या कहते हैं, प्राथमिक क्षेत्र। तो भैया वानिकी फॉरेस्ट्री प्रकृति पर निर्भर, डेयरी प्रकृति पर निर्भर, फिशिंग ट्रैफिक पर, बैंकिंग प्रकृति पर नहीं है। राइट आंसर क्या बनेगा? Banking. The right answer is the banking is very good important. Banking जो है आपके लिए किसके लिए बनता है? प्रकृति पर निर्भर नहीं है, इसलिए पर्टिकुलर बैंकिंग। बैंकिंग किसमें आता है? सर्विसेज में। बैंकिंग किस क्षेत्र में जुड़ा जाएगा? सेवा क्षेत्र में। जो आर्मी वाले सर्विस करते हैं that is also related with the service, वो भी किसमें आएगा? बैंकिंग या सर्विस प्रणाली में। क्लियर रहेगा? वेरी गुड। तो आपको अगर पूछा जाए शामिल नहीं, शामिल क्या क्या है? वानिकी शामिल है, डेयरी शामिल है। These are the kind of primary sector. ये किसके क्षेत्र हैं बेटा? प्राथमिक क्षेत्र हैं या प्राइमरी सेक्टर के नाम से जाना गया। वेरी गुड। तो प्रथम अखिल भारतीय हिंदी विश्व सम्मेलन कब हुआ था? याद रखिएगा, ये पर्टिकुलर बनारस में हुआ 10 जनवरी 1900, बिल्कुल 10, 12, 15 ऐसे ऑप्शन दे देगा तो क्लियर रखिएगा। ये आपके लिए पर्टिकुलर कब था? 1910 में। अगले क्वेश्चन में खाली स्थान को प्रकृति की एक कार्यात्मक इकाई के रूप में देखा जा सकता है, जहाँ जीवित जीव आपस में और आसपास के भौतिक वातावरण के साथ बातचीत करें। Blank can be visualized as function unit of nature where living organism interact among themselves and also with the surrounding physically environment. Family, universe, ecosystem, here. एक परिवार, ब्रह्मांड, पारिस्थितिकी तंत्र या झुंड। आपने पढ़ा होगा इस क्वेश्चन को, क्लियर है? तो जहाँ पर प्रकृति की कार्यात्मक इकाई के रूप में देखा जाए और जीवित जीव आसपास के भौतिक वातावरण के साथ में हो, मतलब जहाँ पर एक पूरा का पूरा इकोसिस्टम डेवलप होता है, that is known as ecosystem, ecosystem के नाम से। और इकोलॉजी शब्द किसने दिया? ए जी टॉन्सले ने 1935 में। पहले ये इकोलॉजी था, इकोसिस्टम वर्ड गिवन बाय 1935 में ए जी टॉन्सले, ए जी टॉन्सले ने दिया था। किसने दिया था? टॉन्सले ने, ए जी टॉन्सले ने इसका नामकरण किया था। तो बिल्कुल याद रखिएगा, एक पारिस्थितिकी तंत्र ऐसा तंत्र है जिसमें ये पूरा सिनेरियो बनता है। बिल्कुल याद रखिएगा, को प्रकृति की एक कार्यात्मक इकाई के रूप में देखा जाता। अब इकोसिस्टम क्या है? Biotic and abiotic, living and non living organism का जो कॉम्बिनेशन बनता है।
जीवित और मृत व्यक्तियों का जो एक पर्टिकुलर प्रकृति में जो जीवित व्यक्ति हैं उनके आसपास के भौतिक वातावरण के साथ जो बातचीत करते हैं वो पूरा का पूरा सिस्टम इसमें आया है। क्लियर रहेगा? वेरी गुड। नाम किसने दिया था? जो शब्द था हैकले ने। इकोलॉजी शब्द किसने दिया था? हैकले ने और टॉसली ने। यदि इकोलॉजी पूछा जाए, ecology is there by Haeckel, किसके द्वारा दिया गया? हैकले के द्वारा। और ये आपका दूसरा क्या बना सिनेरियो जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो जीवित जीव आपस में और आसपास के भौतिक वातावरण के साथ जो बातचीत करते थे उसके बिहाफ पर ये पूरी चीजें बनी थी। अगला क्वेश्चन, अगला है काफी इंपॉर्टेंट, जीडी में ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं, आपको देख के पढ़ के समझ के लगाना पड़ेगा। सरकार का हस्तक्षेप चाहे मांग का विस्तार करना हो या उसे कम करना, खाली स्थान का कार्य गठन करता है। The intervention of the government whether to expand demand or reduce the constitution the function. अनुकूलन, दीक्षा, स्तरीकरण, सृजन, कस्टमाइजेशन, इनिशियलाइजेशन, स्टेबलाइजेशन और क्रिएशन। सरकार का हस्तक्षेप, मांग का विस्तार, मांग क्या होती है बेटा? डिमांड, दो चीजें होती हैं और उसको क्या करना हो, कम करना हो, मतलब डिमांड कब आपको बढ़ाना है कब करना है, उस पूरे को जाना जाता है किस नाम से? स्थिरीकरण या स्टेबलाइजेशन के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? स्थिरीकरण या स्टेबलाइजेशन के नाम से पूरा का पूरा क्या होता है, इसे जाना जाता है। क्लियर रहेगा? Clear, very good, very good. कोई दिक्कत यहां? श्योर। तो अभी आपको याद रखना है कि सरकार का हस्तक्षेप चाहे मांग का विस्तार हो या कम करना हो, उसे कार्य का गठन क्या कहलाता है? स्टेबलाइजेशन या स्थिरीकरण के नाम से जाना गया। क्लियर रहेंगे पूरे क्वेश्चन। आपको मैं बता दूं, फोर्ब्स एजुकेशन ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों प्रिपरेशन हो रही। ऑनलाइन जूम के क्लासेस के थ्रू आपको पूरा बताया जाएगा कैसे प्रिपरेशन करना है, क्या चीजें हैं, कौन सा तरीका रहेगा, किसके बिहाफ पे हम पढ़ सकते हैं। और ऑफलाइन क्लासेस के लिए आप क्लासरूम आ सकते हैं, जो हमारे कॉन्टैक्ट नंबर नीचे जा रहे हैं उस नंबर पे आप कॉल करिए, पूरा का पूरी डिटेल आपको क्या होगी, प्रोवाइडेड हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, बीसीसीआई का पूर्ण रूप क्या है? बहुत फेमस है ये इस समय पे बीसीसीआई, बच्चे बच्चे को पता है कि क्रिकेट बोर्डिंग एजेंसी है ये। क्या है बीसीसीआई? क्या है? क्रिकेट बोर्डिंग एजेंसी, बिल्कुल याद रखेंगे बीसीसीआई क्रिकेट बोर्डिंग। ऑप्शन क्या क्या है? क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड, भारत में साइकिल चलाने का नियंत्रण बोर्ड, भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड, बेसिक क्रिकेट कंट्रोल।
Board of cricket control, board of control of cycling in India, board of control for cricket in India, basic cricket control board. ये क्या है? Board of control for cricket in India, board of cricket for control in India, that is भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड। बीसीसीआई का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ अगर आपसे पूछा जाए, it is establish on the year of 1928, 1928 में इसकी स्थापना हुई। मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय कहाँ है इसका? हेडक्वार्टर, बीसीसीआई का हेडक्वार्टर की बात की जाए तो मुंबई। कहाँ है? मुंबई। और चेयरमैन की बात की जाए तो इसके मुखिया कौन है? चेयरमैन की बात की जाए या मुखिया की बात की जाए तो पर्टिकुलर इसके मुखिया हैं रोजर बिन्नी। कौन है? रोजर बिन्नी, याद रहेगा रोजर बिन्नी। तो बीसीसीआई का पूर्ण रूप आपको क्लियर हो। कुछ अन्य नाम भी आपको क्लियर होने चाहिए, कुछ अन्य के फुल फॉर्म भी, जैसे फीबा, कुछ अन्य के भी नाम आपको फुल फॉर्म क्लियर होना चाहिए। पहला है इसमें पर्टिकुलर कौन सा, पहला इसे जाना जाता है, सॉरी पहला है इसमें आप याद रखिएगा, पहला है फीबा। पहला किस नाम से जाना जाता है इसे? फीबा, एफ आई बी ए। क्या होगा फुल फॉर्म फीबा का? जाना जाता है federation international basketball association, federation international basketball association. ये आपका क्लियर रहेगा। किसका मुख्यालय है? फीबा का। आपसे पूछा जाए फीफा, फीबा के बाद दूसरा कौन सा है? फीफा। फीफा का federation international football association, federation international इसका होता है, याद रखिएगा, फेडरेशन इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन, अंतरराष्ट्रीय फुटबॉल संगठन किसे जाना गया? फीफा। सीडब्ल्यूजी इसे जाना जाता है किस नाम से? कॉमनवेल्थ गेम। किस नाम से जानते हैं इसे? कॉमनवेल्थ गेम। और लास्ट है हमारा ATP, association of tennis personalisation या प्रोफेशन के नाम से जाना है। एटीपी टूर्नामेंट होते हैं, एसोसिएशन ऑफ टेबल टेनिस के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर रहेगा। तो अगर आपसे पूछा जाए तो याद रखिएगा बीसीसीआई का full form board of control for cricket in India और इसका मुख्यालय 1928 में बना। क्लियर। अगला क्वेश्चन।
सत्रिया निम्नलिखित में से किस राज्य का नृत्य है? Sattriya is the classical dance from which of the following states. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपके लिए बनेगा। अगर सत्रिया पूछा जाए तो ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The first option is the Tamil Nadu, Uttar Pradesh, Maharashtra and Assam. आपको क्लियर है कि डांस क्लासिकल कई प्रकार के होते हैं। It is a famous for Assam. Sattriya कहाँ का है? असम का। लेकिन अगर आपसे तमिलनाडु का पूछा जाए तो तमिलनाडु का याद रखिएगा दैट इज भरतनाट्यम। तमिलनाडु का कौन सा बना? भरतनाट्यम के नाम से जाना गया। Uttar Pradesh that is a famous for Kathak. Maharashtra का है लावणी एंड असम का है सत्रिया। असम का कौन सा बन गया? सत्रिया। बिल्कुल याद रखिएगा द फेमस फॉर, एक क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट डांस से जरूर आ रहा है, फोक डांस। नाथा सात्रिया नृत्य फिफ्टीन सेंचुरी, इसमें शंकर देव का नाम आता है। जो डांसर हैं उसमें सत्रिया के शंकर देव फेमस डांसर याद रखिएगा, that is a famous for Shankar Dev. Famous dancer में फिफ्टीन नंबर की बात करें तो शंकर देव हैं जो फेमस डांसर हैं इसके सत्रिया के। जावरी बहनें कहाँ की थी? मणिपुर की। मणिपुरी का क्लासिकल डांस था, बिल्कुल याद रखेंगे। जावरी सिस्टर, बिपिन सिंह, ये सब चीजें हैं, क्लियर रहेगा। ऊपर के तीनों की कहानी अलग है। अगला, भारत की पहली पंचवर्षीय योजना खालिस्तान में शुरुआत हुई, सबको पता है। The India first five year plan was launched. पहला फाइव ईयर प्लान जिसे हेराड डोमार मॉडल के नाम से भी जाना जाता है, हेराड डोमार मॉडल के नाम से जाना जाता है। टोटल फाइव ईयर प्लान कितने हुए बेटा? बारह। First five year plan that is started in the year of 1951 to 1956, totally based on agriculture. किस पर बेस्ड थी बेटा? कृषि पर बेस्ड थी। तो पहली पूछा गया तो पहले स्टार्ट हुई 1951 में। सेकंड पूछी जाए तो 56 टू 61, 1956 टू 1961, इसकी कहानी अलग चली थी। It is totally dependent on industrialisation. Same scenario आपका चलता रहा। पांचवी पूछा गया था पहले में, पोवर्टी रिमूव के लिए आई थी। पहली पूछा जाए टोटल 12 बनी। आजकल इसको बंद करके इसके स्थान पर क्या आता है? नीति आयोग। इसके स्थान पर जो गठन किया गया वो कौन सा किया गया? नीति आयोग का। यह नीति आयोग का पूरा का पूरा ट्रांसफॉर्मेशन चला है। अगले question number 13, very good, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए।
क्वेश्चन नंबर 13, विच, फिर सुनिएगा, which country has the longest written constitution in the world? विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान किसका? नीदरलैंड, दक्षिण अफ्रीका, संयुक्त राज्य America, Bharat. Netherland, South Africa, United State, India. The सबसे बड़ा पूछा गया दैट इज इंडिया। अब इंडिया ने अडॉप्ट कब किया कॉन्स्टिट्यूशन इन द ईयर? अडॉप्टेड अगर पूछा जाए, अपनाया, तो भारत ने इसे कब अपनाया? 26 नवंबर 1949 को, 26 नवंबर 1949 को, नाइन। और लागू कब किया? अगर लागू पूछा जाए तो याद रखिएगा 26 जनवरी 1950 को इसको पूरी तरह से लागू किया गया। जब संविधान बना इसमें टोटल पार्ट 22, आर्टिकल 395 और शेड्यूल की बात की जाए तो टोटल शेड्यूल कितनी थी उस समय पे? 8 थी। वर्तमान में चलता गया। क्लियर है? अगर आपसे पूछा जाए सबसे छोटा संविधान 6 महीने से भी कम, वो है पर्टिकुलर अमेरिका। अमेरिका का क्या है? सबसे छोटा संविधान, स्मॉलेस्ट कॉन्स्टिट्यूशन, या सबसे छोटा जो संविधान है वो कहाँ का है? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का, याद रहेगा। और विश्व का सबसे बड़ा संविधान यहाँ का है। संविधान जिसका लिखित में नहीं है, सबसे ज्यादा समय जो लगा वो भी इंडिया, जिसका लिखित संविधान नहीं है, नॉट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, लिखित संविधान नहीं है। अगर आपसे पूछा जाए लिखित संविधान किसका नहीं है, दैट इज यूके, ब्रिटेन का कोई भी लिखित संविधान नहीं है, यह भी याद रखिएगा। सबसे छोटा किसका, सबसे बड़ा किसका, यहां तक क्वेश्चन आपको क्लियर है या नहीं। सबसे ज्यादा समय किसमें लगा है? ऑस्ट्रेलिया में, 1 आवर। क्लियर है? वेरी गुड, वेरी गुड, यहां तक चीजें आपको क्लियर होंगी। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 14। नगद आरक्षित अनुपात के अलावा बैंकों को अल्पावधि में तरल रूप में कुछ भंडारण रखने की आवश्यकता होती है। Apart from the cash reserve ratio, bank are also required to keep some reserve in liquid form in the short term refers as.
वैधानिक तरलता रेपो, राज्य तरलता, वैधानिक तरलता, वैधानिक statutory liquidity repo, statutory liquidity ratio, statutory liquidity ratio, statutory licence ratio. अब यहां आपको पता होना चाहिए कि बेटा सीआरआर क्या है। सीआरआर आपको शॉर्ट फॉर्म में बताता हूं। एवरी शेड्यूल बैंक, कौन बेटा? Every schedule bank has to reserve, has to reserve some amount in the RBI. किसमें रखेगा बेटा? RBI, in the form of cash. किस फॉर्म में? Cash, that to the RBI. मतलब कितना पैसा होगा? Total deposit of customer, total deposit of customer. मतलब ग्राहक क्या कर रहा है समझिएगा, ये कोई ग्राहक है, ग्राहक अपना पैसा बैंक में जमा किया, तो बैंक क्या करेगा? ग्राहक के पैसों को कैश के रूप में या नगद के रूप में किसके पास? आरबीआई के पास रेशियो में, अनुपात में जमा करेगा, जिसे जानते हैं कैश रिजर्व रेशियो। लेकिन अगर पर्टिकुलर सेम कहानी है, शेड्यूल बैंक है, किसके पास? आरबीआई के पास, क्या करेगा? जमा करेगा, डिपॉजिट करे, लेकिन in the form of statutory, statutory इस बार आरबीआई के पास नहीं करता है, इस बार क्या करता है? स्वयं के पास। इस बार क्या करता है वो? स्वयं के पास जमा रखता है। सीआरआर कैश रिजर्व रेशियो। जब बैंक क्या करे? सेल्फ करे, किसके पास जमा करे? सेल्फ के पास, in the form of security. किस फॉर्म में जमा कर रहा बेटा? सिक्योरिटी के फॉर्म में। मतलब सिंपल कहा जाए तो किस फॉर्म में रखा गया इसे? सिक्योरिटी के फॉर्म में। बैंक क्या करता है? खुद के पास रखता है, इसे जानते हैं स्टेटुरी लिक्विडिटी रेशियो, वैधानिक तरलता अनुपात। आजकल ये 21 पॉइंट समथिंग चल रहा है, बिल्कुल याद रखिएगा। तो इसे किस नाम से जानते हैं? स्टेटुरी लिक्विडिटी रेशियो के नाम से। एसएलआर रेट की बात की जाए तो 18% है, वर्तमान में कितना चल रहा है? 18। सीआरआर की बात की जाए तो कैश रिजर्व रेशियो कितना है? 4.5। सीआरआर कितना चल रहा है? 4.5%, बढ़ा दिया है कैश रिजर्व। और एसएलआर स्टेटुरी लिक्विडिटी 18%, मतलब 18 और 4 22, साढ़े बाईस रुपए की गारंटी कौन है? सरकार लेती है। मतलब नगद आरक्षित अनुपात के अलावा बैंकों को अल्पावधि में तरल रूप में कुछ भंडारण रखने की आवश्यकता होती है, जिसे क्या कहते हैं? वैधानिक तरलता अनुपात, या इसे स्टेटुरी लिक्विडिटी रेशियो के नाम से जाना गया। अगले क्वेश्चन।
आयातित वस्तुएं अधिक महंगी होती हैं क्यों? बेहतर गुणवत्ता, कस्टम मेड सामान, ट्रैफिक उपरोक्त में। What makes the imported goods more expensive? जब आप एप्पल का फोन खरीदते हैं तो इतना महंगा क्यों आता है? क्योंकि उस पर क्या लगता है बेटा? उस पर उच्च गुणवत्ता, बिल्कुल क्वालिटी अच्छा है, कस्टम भी लगता है, ट्रैफिक भी, मतलब ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी होते हैं इसमें। क्लियर रहेगा? Very good. महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम किस वर्ष? MNREGA, in which year Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act मग मनरेगा पास्ट। मनरेगा कब आई बेटा? आपको भी पता है MNREGA was launched in the year of 2005। अब देखिए शुरू में जब ये आया तो पर्टिकुलर सितंबर 2005, स्टार्टिंग में कब आया? सितंबर 2005 में। किस नाम से आया था ये? नरेगा, नेशनल एम्प्लॉयमेंट रेगुलरिटी या गारंटी स्कीम, सॉरी 2005 में national rural employment guarantee act. इसका 2006 से क्या हुआ? इफेक्टिव हुआ, इफेक्टिव हुआ 2006 से, और इसका नाम बदला गया 2009 में मनरेगा, महात्मा गांधी। तो आपसे पूछेगा शुरू कब से हुआ? 2005 में। कितने दिन का? इनिशियल में जब आया था तो कहेगा मिनिमम 100 डेज, 100 दिन का क्या दिया जाएगा? 100 दिन का रोजगार के लिए चालू हुआ। इनिशियल में कितने के लिए? 100 डेज के लिए। यहां तक चीजें क्लियर हैं। क्वेश्चन को जरूर पढ़िएगा, आंसर देने का जवाब ऐसे ही रहता है। आपके वन लाइनर फैक्ट आ रहे हैं, चार के चारों ऑप्शन की हम बात कर रहे हैं। अगर आपको मेंटरशिप प्रोग्राम चाहिए तो जूम पे हमारी ऑनलाइन क्लासेस, ऐसी नहीं जूम के थ्रू आप ज्वाइन कर सकते हैं, और हमारी ऑफलाइन क्लासेस के लिए आप सेंटर विजिट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर आपको नीचे स्लाइड में दिख रहा है, क्लियर ना? इस नंबर पे कॉन्टैक्ट करिएगा FOBS edu के लिए। अगला क्वेश्चन, जुलाई 2022 में भारत के किस शिवसेना नेता को महाराष्ट्र से राज्यसभा सांसद के रूप में चुना गया? Which Shiv Sena leader from India was elected as member of Rajya Sabha from Maharashtra in 2022? आपको पता होगा राज्यसभा जो है आर्टिकल नंबर 79 में नहीं 80 में है, और ये जो जानी जाती है कॉमन हाउस नहीं हाउस ऑफ प्रिंसेस के नाम से जाना गया, क्लियर है। और महाराष्ट्र से जो चुने गए थे उस नेता का नाम था संजय राउत, जो उस समय चुने गए, that is a famous for Sanjay Raut. Maharashtra की राजधानी क्या है? मुंबई। मुख्यमंत्री कौन है? महाराष्ट्र की बात की जाए तो आप याद रखिएगा महाराष्ट्र, The famous capital that is known as the Mumbai. Capital कौन सी बन गई बेटा? मुंबई। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, इनके ऊपर पुस्तक भी लिखी जा रही है, तो याद रखिएगा एकनाथ शिंदे। चुने कौन गए? संजय राउत। और गवर्नर कौन है? रामबीर रा, रमेश बैस। गवर्नर कौन है? रमेश बैस। क्लियर रहेंगे, रमेश बैस, बिल्कुल याद रखिएगा। The famous governor is the Ramesh Bais के नाम से इसे जाना गया या रमेश बैस कहा जाता है। वेरी गुड, अगले क्वेश्चन में बढ़ेंगे। भारत के राष्ट्रपति ने सितंबर 2002 में वरिष्ठ अधिवक्ता को भारत का अगला अटॉर्नी जनरल नियुक्त किया है। प्रेसिडेंट, क्वेश्चन पढ़िएगा। President of India appointed senior advocate blank as the next Attorney General of India in September 2022. R. Venkataramani. कौन है? Attorney General R. Venkataramani. CAG पूछा जाए, Controller Auditor General of India, यह है गणेश चंद्र मुर्मू। कौन है बेटा? गणेश चंद्र मुर्मू, बिल्कुल याद रखिएगा। एजीआई पूछा जाए, Attorney General of India R Venkataramani. फिर इसके बाद फाइनेंस कमीशन पूछा जाए, वित्त आयोग, बिल्कुल याद रखेंगे, फाइनेंस कमीशन या वित्त आयोग, ये है एन के सिंह। कौन है? फाइनेंस कमीशन कौन है? N K Singh, fifteen finance commission. CJI, chief justice of India D Y Chandrachud, D Y Chandrachud CJI है। Chief election commission CEC Rajiv Kumar, बिल्कुल याद रखिएगा Rajiv Kumar. Auditor General of India GC Murmu, Attorney General of India R Venkataramani. Clear है? सीबीसी क्लियर, ये पूरी चीजें आपको याद रहेंगी। अगले क्वेश्चन की ओर, निम्नलिखित में से कौन क्रिकेटर नहीं है? साइना नेहवाल, सचिन तेंदुलकर, जवागल श्रीनाथ, राहुल द्रविड़। सबको क्लियर है, इससे इजी क्वेश्चन नहीं आ सकता। करंट में काफी ज्यादा वो न्यूज में था, इस वजह से। क्लियर, तो याद रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Particular Saina Nehwal associated with badminton, Sachin in the cricket, ये ये तो इसका राइट आंसर होगा साइना नेहवाल। किससे संबंधित है? बैडमिंटन से। किससे संबंधित है? बैडमिंटन। एक पुस्तक आई थी playing it my way, Sachin Tendulkar की, प्लेइंग इट माई वे, ये लिखी गई थी पर्टिकुलर इनके लिए, याद रखिएगा। वेरी गुड, काफी करंट जो कोच हैं वो राहुल द्रविड़ हैं, करंट कोच जो हैं वो पर्टिकुलर राहुल द्रविड़। तो कौन संबंधित नहीं है? साइना नेहवाल। किससे संबंधित है? प्लेइंग टू विन, इनकी पुस्तक थी प्लेइंग टू विन, बैडमिंटन से एसोसिएटेड है, इनकी पुस्तक का नाम था प्लेइंग टू विन।
बिल्कुल याद रखेगा, काफी इंपॉर्टेंट बनता है ये। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, जब मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया, जब मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया तब भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? आपको मैं बता दूं कि जो फंडामेंटल ड्यूटीज हैं इसे पर्टिकुलर फोर्टी सेकेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976, 1976 में शामिल किया गया। इसी को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जाना जाता है। ये लिया कहां से गया? यूएसएसआर। इसी को क्या कहते हैं? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन या लघु संविधान के नाम से जाना गया। पार्ट किसमें है ये? पार्ट फोर्थ ए में है। कौन से भाग में है? भाग चार ए में इसकी चर्चा है। आर्टिकल नंबर 51 ए में, आर्टिकल 51 ए में बात है। उस समय पे कौन थे? इंदिरा गांधी। कौन थी? इंदिरा गांधी। तो इसके बारे में एक फिर से जानकारी ले लीजिए कि जब हमारा मौलिक कर्तव्य आया, ये कहां से लिया गया? रूस से। कब लिया गया? बयालीसवां संविधान संशोधन। कब लिया गया बेटा? बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ ये? 1976, 1976 में हुआ था। क्लियर है? कोई दिक्कत यहां तक? वेरी गुड। ये आपकी क्वेश्चन आंसर सीरीज थी जो पूरी की पूरी हमने डिस्कस कर दिया। यहां तक आपको पूरी चीजें क्लियर हैं। हर क्वेश्चन के बारे में हमने डिस्कस किया है, मतलब ऐसा कोई सिनेरियो नहीं बचा जो आपके लिए इंपॉर्टेंट ना हो। तो ये पूरी चीजें क्या है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू की रहेंगी। यहां तक आप क्लासेस को देखिएगा। पूरी क्वेश्चंस चौथी सीरीज हमारी एंड हुई है। अल्टरनेट डेज पे आपको डेली क्लासेस मिलती हैं, उन क्लासेस को आप देखिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन हो, मेंटरशिप प्रोग्राम चाहिए, तो call the double eight four eight one seven eight two six seven this number. Clear? Thank you. सभी को क्लासेस क्लियर करिएगा।